नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPSSSC PET exam के लिए इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, विज्ञान और हिंदी विषय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का टेस्ट लेंगे। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन और आशीर्वाद से की थी? ऑप्शन है गुरु हरगोविंद, गुरु गोविंद सिंह, गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कौन से सिख गुरु थे जिन्होंने राजकुमार खुसरो की सहायता की थी और आशीर्वाद भी दिया था। जल्दी से आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है तीसरा ऑप्शन गुरु अर्जुन देव ने। याद रखिएगा गुरु अर्जुन देव ने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह में उसके पुत्र खुसरो को अपना आशीर्वाद दिया था, इसलिए सी ऑप्शन राइट है। और ध्यान रखिएगा जहांगीर ने इसे अपने आत्मसम्मान के विरुद्ध समझा था और अपने विरोधियों के हृदय में भय उत्पन्न करने के लिए उसने गुरु अर्जुन देव की हत्या करवा दी थी। किस लिए हत्या करवाई थी? क्योंकि गुरु अर्जुन देव ने खुसरो को अपना आशीर्वाद दिया था और सहायता भी की थी, इसलिए जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव की हत्या करवा दी थी। सी ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर भारत में चांदी का सिक्का टंका जारी करने वाला कौन मध्यकालीन शासक था? ऑप्शन है इल्तुतमिश, रजिया, अलाउद्दीन खिलजी, मुहम्मद तुगलक। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न का उत्तर बताइए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन इल्तुतमिश ने। याद रखिएगा इल्तुतमिश जो है ये दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक था और यह 1211 से लेकर 1236 ईस्वी तक सुल्तान बना रहा। इसने दोस्तों दिल्ली सल्तनत की राजधानी लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित की थी, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और ध्यान रखिएगा इल्तुतमिश प्रथम तुर्क शासक था जिसने भारत में शुद्ध अरबी सिक्के, चांदी का टंका तथा तांबे का जीतल चलाया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। पर्णदत्त को किसने सौराष्ट्र का प्रांतपति बनाया था? ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य, रुद्रदामन, चंद्रगुप्त द्वितीय, स्कंदगुप्त। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों पर्णदत्त को स्कंदगुप्त ने सौराष्ट्र का प्रांतपति बनाया था। डी ऑप्शन राइट है। ध्यान रखिएगा, स्कंदगुप्त उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में नर्मदा नदी तक तथा पूर्व में बंगाल से लेकर पश्चिम में सौराष्ट्र तक के विस्तृत भूभाग पर शासन करने वाला अंतिम महान गुप्त सम्राट था। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसके शासनकाल में सौराष्ट्र प्रांत का प्रांतपति पर्णदत्त था। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे। ऑप्शन है आनंद, राहुलोभद्र, मक्खल गोसाल, उपाली। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन मक्खली गोसाल। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक मक्खली गोसाल थे। सी ऑप्शन आपका राइट है। ध्यान रखिएगा, मक्खली गोसाल पहले महावीर के शिष्य थे, किंतु बाद में मतभेद हो जाने पर इन्होंने महावीर का साथ छोड़कर आजीवक नामक स्वतंत्र संप्रदाय स्थापित किया था। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है? ऑप्शन है कालीबंगा, हड़प्पा, लोथल, आलमगीरपुर। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन हड़प्पा। ध्यान रखिएगा, हड़प्पा वर्तमान में पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मांटगोमरी जिले में रावी नदी के किनारे स्थित है। बी ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। निम्नलिखित में से किसने 1935 के अधिनियम के बारे में कहा था एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है? ऑप्शन है Jawaharlal Nehru, C Rajagopalachari, Mahatma Gandhi, S C Bose. आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने 1935 के अधिनियम के बारे में कहा था यह एक कार है जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है। इन्होंने दोस्तों यह भी कहा था कि यह अधिनियम दास्ता का नया आज्ञा पत्र है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 1919 के भारत सरकार अधिनियम के द्वारा क्या किया गया? ऑप्शन है सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल का विस्तार किया गया, देसी राजाओं के अधिकारों को सीमित किया गया, सभी राज्यों में द्विसदनात्मक विधानसभा की स्थापना हुई, बर्मा को भारत से पृथक किया गया। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों, 1919 के भारत सरकार अधिनियम के द्वारा सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल का विस्तार किया गया। ए ऑप्शन आपका राइट है। इसमें दोस्तों 1919 में मुसलमानों सहित सिखों, भारतीय ईसाइयों, एंग्लो इंडियन को भी सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व दिया गया था। इसे आप लोग याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किसने सांप्रदायिक अधिनिर्णय घोषित किया था? ऑप्शन है Ramsay MacDonald, Stanley Baldwin, Neville Chamberlain, Winston Churchill. आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन रैमजे मैकडोनाल्ड। याद रखिएगा ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने 16 अगस्त 1932 को सांप्रदायिक निर्णय प्रस्तुत किया था। ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए बनाई गई समिति का नाम था। ऑप्शन है Simon commission, Hunter commission, Raymond commission, Linlithgow commission. आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है B option Hunter commission. Jallianwala Bagh हत्याकांड की जांच के लिए हंटर कमीशन बनाया गया था। बी ऑप्शन राइट है। ध्यान रखिएगा 13 अप्रैल 1919 को जनरल डायर ने जलियांवाला बाग में निहत्थी भीड़ पर बिना किसी उपद्रव के ही अंधाधुंध गोली चलवा दी थी, जिसमें सैकड़ों लोग मारे गए। और इस जांच के लिए ब्रिटिश सरकार ने 14 अक्टूबर 1919 को एक जांच कमेटी गठित की, जिसका नाम हंटर कमीशन था और इसके अध्यक्ष जीसी हंटर थे। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? ऑप्शन है सविनय अवज्ञा आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, असहयोग आंदोलन। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन स्वदेशी आंदोलन। याद रखिएगा बंग भंग के विरोध में स्वदेशी आंदोलन का जन्म हुआ था। इसके लिए दोस्तों 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की औपचारिक घोषणा की गई थी, जिसमें सभी विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया और उनकी होली जलाई गई थी। इसका लक्ष्य था दोस्तों आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देना। चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी की सतह का वह भाग जो पानी से ढका है लगभग कितना है? एक चौथाई है, आधा है, दो तिहाई है या तीन पांचवा है? आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन दो तिहाई। पृथ्वी की सतह का वह भाग जो पानी से ढका है वह लगभग दो तिहाई है। सी ऑप्शन राइट है।
आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस एक महाद्वीप में उसके संपूर्ण क्षेत्रफल में मैदानी भाग का प्रतिशत सर्वाधिक है? ऑप्शन है एशिया महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन यूरोप। यूरोप महाद्वीप के कुल स्थल क्षेत्र का सर्वाधिक भाग मैदानों से घिरा है, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, लातूर किस प्रांत में है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों लातूर महाराष्ट्र में है, बी ऑप्शन आपका राइट है। लातूर में दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में भूकंप से भयंकर तबाही हुई थी, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है। ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश में, जम्मू एवं कश्मीर में, पंजाब में, उत्तराखंड में। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन जम्मू एवं कश्मीर। देखिए दोस्तों मध्य हिमालय की पीर पंजाल श्रेणी जम्मू कश्मीर में पाई जाती है, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, 2011 में देश के निम्नलिखित राज्यों में से साक्षरता दर सबसे कम थी। ऑप्शन है उड़ीसा में, बिहार में, झारखंड में, छत्तीसगढ़ में। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन बिहार में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के आर्थिक सुधार का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, मनमोहन सिंह, पीवी नरसिम्हा राव। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन मनमोहन सिंह। भारत के आर्थिक सुधार का जनक मनमोहन सिंह को कहा जाता है, सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, भारत में छिपी हुई बेरोजगारी या प्रच्छन्न बेरोजगारी मुख्य रूप से संबंधित है। ऑप्शन है कृषि क्षेत्र से, ग्रामीण क्षेत्र से, विनिर्माण क्षेत्र से या शहरी क्षेत्र से। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन एक और दो दोनों। याद रखिएगा भारत में छिपी हुई बेरोजगारी कृषि क्षेत्र से और ग्रामीण क्षेत्र से दोनों से संबंधित है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। ध्यान रखिएगा प्रच्छन्न बेरोजगारी या छिपी हुई बेरोजगारी, इसे दोस्तों अदृश्य बेरोजगारी भी कहते हैं। इसके अंतर्गत दोस्तों श्रमिक बाहर से तो काम पर लगे हुए प्रतीत होते हैं, किंतु वास्तव में उन श्रमिकों की उस कार्य में आवश्यकता नहीं होती है। अर्थात यदि उन श्रमिकों को उस कार्य से निकाल दिया जाए तो कुल उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका डी ऑप्शन राइट है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस उत्पाद को हरित स्वर्ण या ग्रीन गोल्ड कहा जाता है? ऑप्शन है बांस, काफी, बासमती चावल, आम। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन बांस। बांस दोस्तों हरित स्वर्ण कहा जाता है। बांस तेजी से बढ़ने के साथ साथ अत्यधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करता है और ऑक्सीजन उत्पन्न करता है। पूर्वोत्तर राज्यों में दोस्तों बांस की खेती अधिक मात्रा में की जाती है, जिसके कारण बांस निर्मित वस्तुओं जैसे कि बांसुरी, डलिया, पंखे, फर्नीचर, इन सभी के द्वारा लोगों को प्रत्यक्ष एवं परोक्ष रूप से रोजगार भी प्राप्त होता है। इसीलिए दोस्तों इसे हरित स्वर्ण कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बैंकों के नकद कोष अनुपात में कमी का प्रभाव होता है। ऑप्शन है बैंकों की आय में वृद्धि, बैंकों के द्वारा प्रतिभूतियों की मांग में वृद्धि, बैंकों को साख प्रसार के लिए अधिक धन की उपलब्धि, उपरोक्त सभी। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, उपरोक्त सभी। बैंकों के नगद कोष अनुपात में कमी का प्रभाव बैंकों की आय में वृद्धि होना, बैंकों के द्वारा प्रतिभूतियों की मांग में वृद्धि होना, बैंकों को साख प्रसार के लिए अधिक धन की उपलब्धता, इन सभी पर प्रभाव पड़ता है। डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, हिंदू संवृद्धि दर का संबंध किस संवृद्धि दर से है? ऑप्शन है सकल राष्ट्रीय उत्पाद, जनसंख्या, खाद्यान्न, प्रति व्यक्ति आय। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, सकल राष्ट्रीय उत्पाद। याद रखिएगा हिंदू संवृद्धि दर का संबंध सकल राष्ट्रीय उत्पाद से है। ए ऑप्शन राइट है। भारत के संदर्भ में दोस्तों विकास की हिंदू दर का विचार प्रोफेसर राजकृष्णा ने दिसंबर 1981 में दिया था, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। पंचायत के सरपंच का चुनाव कैसे होता है? ऑप्शन है जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से, पंचायत के पंचों के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा, जिलाधीश के द्वारा। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों पंचायत के सरपंच का चुनाव पंचायत के पंचों द्वारा किया जाता है। बी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति को निम्नलिखित आधार पर महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा उसके पद से हटाया जा सकता है। ऑप्शन है किसी भी आधार पर, विधानसभा भंग करने पर, संविधान के अतिक्रमण पर, इनमें से कोई नहीं। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, संविधान के अतिक्रमण पर। याद रखिएगा राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने का एकमात्र आधार संविधान का अतिक्रमण है, जो संसद के किसी भी सदन के द्वारा लगाया जा सकता है और दूसरा सदन लगाए गए आरोपों की जांच करता है। यहाँ पर दोस्तों सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं। भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि संविधान लिखित है, यहाँ मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं, जनता को सरकारों को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है, यहाँ राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं। जल्दी से आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, जनता को सरकारों को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। ध्यान रखिएगा, भारत में प्रजातंत्र इस बात से झलकता है कि यहाँ पर जनता सांसदों या फिर विधायकों के निर्वाचन के माध्यम से अपने मनोनुकूल सरकार का चुनाव सीधे करती है, इसलिए दोस्तों सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से कौन सा केवल भारतीय नागरिकों को ही उपलब्ध है? ऑप्शन आपके सामने है, विधि के समक्ष समानता, अवसर की समानता, धर्म की स्वतंत्रता, शोषण के विरुद्ध अधिकार। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, अवसर की समानता। अवसर की समानता दोस्तों केवल भारतीय नागरिकों को ही उपलब्ध है, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय, स्वतंत्रता, समानता एवं भ्रातृत्व का उसी क्रम में उल्लेख किया गया है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन तीन पाँच दो एक। ध्यान रखिएगा, भारत के संविधान की प्रस्तावना में तीन न्याय का उल्लेख किया गया है। कौन कौन? सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। और दोस्तों पांच स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। कौन कौन? विचार की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता, विश्वास व उपासना की स्वतंत्रता। और साथ में दोस्तों दो समानता का उल्लेख किया गया है। कौन कौन? प्रतिष्ठा और अवसर की समानता। और दोस्तों एक भ्रातृत्व का उल्लेख किया गया है, इसके अंतर्गत बंधुत्व का उल्लेख है, इसे ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, ऊर्जा के विकल्प के रूप में किस स्वरूप को स्वीकारा जाता है? ऑप्शन है भूगर्भीय ऊर्जा, प्राकृतिक गैस, हाइड्रोजन, पेट्रोलियम। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन हाइड्रोजन। ऊर्जा के विकल्प के रूप में हाइड्रोजन को स्वीकारा जाता है, सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक का निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है? ऑप्शन है vitamin A, protein, enzyme, hormone. आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है A option vitamin A. Vitamin A तथा सी का निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है, ए ऑप्शन राइट है।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पहला सफल क्लोन जंतु था? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन भेड़। देखिए दोस्तों सबसे पहले भेड़ का सफल क्लोन बनाया गया था जिसका नाम डॉली था। इसे दोस्तों स्कॉटलैंड के रायसिन संस्थान के वैज्ञानिकों द्वारा बनाया गया था। ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, दूध का औसत पीएच मान होता है छः दशमलव एक, छः दशमलव छः, आठ, सात दशमलव चार। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों दूध का औसत पीएच मान 6.4 से 6.8 के बीच होता है, इसलिए बी ऑप्शन 6.6 राइट है। अगला प्रश्न है, चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? ऑप्शन है पूर्व, पश्चिम, उत्तर, आकाश। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन उत्तर। याद रखिएगा चुंबकीय सुई एक छोटा चुंबक होता है, इसका जो सिरा दोस्तों उत्तर की ओर संकेत करता है उसे उत्तर ध्रुव और जो दक्षिण की ओर संकेत करता है उसे दक्षिण ध्रुव कहते हैं। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, जयद्रथ वध किसकी रचना है? ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन मैथिली शरण गुप्त। जयद्रथ वध ये मैथिली शरण गुप्त की रचना है, बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली लोकोक्ति का अर्थ होगा? ऑप्शन है विशिष्ट और सामान्य व्यक्ति की तुलना, दोनों बराबर होना, किसी तरह की जिम्मेदारी ना उठाना, गुण। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन विशिष्ट और सामान्य व्यक्ति की तुलना करना। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली लोकोक्ति का अर्थ होता है विशिष्ट और सामान्य व्यक्ति की तुलना करना, ए ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का सही स्त्रीलिंग वाला विकल्प है। यहाँ पर दोस्तों हंस का स्त्रीलिंग शब्द आपको बताना है। ऑप्शन है हंसिनी, हंसिनी, हंसी, हंसिया। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों हंस का स्त्रीलिंग हंसिनी होता है, इसलिए ए ऑप्शन राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य छांटिए। ऑप्शन है कृष्णा जी के अनेकों नाम हैं, पुस्तक बहुत ही उपयोगी होती है, शोभना बहुत मीठा गाती है, मैं अभ्यास कर रहा हूँ। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका अशुद्ध वाक्य कृष्णा जी के अनेकों नाम हैं, यह अशुद्ध वाक्य है। इसका शुद्ध वाक्य दोस्तों कृष्ण जी के अनेक नाम हैं, यह होगा, इसलिए ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, वृषभानुजा किस शब्द का समानार्थी है? ऑप्शन है सीता, जानकी, राधा, पार्वती। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन राधा। वृषभानुजा राधा का समानार्थी शब्द है, सी ऑप्शन राइट है। राधा के दोस्तों और भी समानार्थी शब्द हैं जैसे कि हरिप्रिया, राधिका, ब्रजरानी, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। सीता के समानार्थी शब्द की बात करें तो जानकी, वैदेही, जनक सुता, जनक तनया, इसे याद रखिएगा। और पार्वती के समानार्थी शब्द की बात करें तो गिरजा, गौरी, उमा, शैलजा और भवानी, ये सभी दोस्तों पार्वती के समानार्थी शब्द हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। The test of my life पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है Yuvraj Singh, Sachin Tendulkar, Brian Lara, Adam Gilchrist. आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन युवराज सिंह। याद रखिएगा the test of my life cricketer Yuvraj Singh की आत्मकथा है। इसमें दोस्तों कैंसर जैसी बीमारी को मात देकर मैदान में लौटने की दास्तान है, इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस के रूप में मनाया जाता है? ऑप्शन है एक दिसंबर, तीन दिसंबर, पच्चीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन तीन दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस तीन दिसंबर को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने दोस्तों तीन दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे से प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस मनाने की स्वीकृति प्रदान की थी। यह दिवस दोस्तों शारीरिक रूप से अक्षम लोगों को देश की मुख्य धारा में लाने के लिए मनाया जाता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। निम्न गैसों में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन ऑक्सीजन। दोस्तों ये ग्रीन हाउस गैसें नहीं है। बाकी सभी दोस्तों carbon dioxide, methane, nitrogen dioxide, ये सभी दोस्तों ग्रीन हाउस गैसें हैं। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन संबंधित है। ऑप्शन है पादप संरक्षण से, बाघ परियोजना से, घड़ियाल परियोजना से, पादप प्रजनन से।
आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन पादप संरक्षण से। चिपको आंदोलन पादप संरक्षण से संबंधित है, ए ऑप्शन राइट है। यह आंदोलन दोस्तों उत्तराखंड के चमोली जिले में सन 1973 में चलाया गया था, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत का मानचेस्टर है। ऑप्शन है कोयम्बटूर, मदुरई, बेंगलुरु, चेन्नई। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन कोयम्बटूर। दक्षिण भारत का मानचेस्टर कोयम्बटूर को कहा जाता है, ए ऑप्शन राइट है। और ध्यान रखिएगा भारत का मानचेस्टर गुजरात राज्य के अहमदाबाद को कहा जाता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। और उत्तर भारत का मानचेस्टर उत्तर प्रदेश राज्य के कानपुर शहर को कहा जाता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। दुनिया का सबसे छोटा देश कौन सा है? ऑप्शन है Nepal, Vatican City, Maldives, Sri Lanka. आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है B option Vatican City. Vatican City Europe महाद्वीप में स्थित है। यह पृथ्वी पर सबसे छोटा तथा स्वतंत्र देश है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, श्री रामनाथ कोविंद भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे? ऑप्शन है सोलहवें, चौदहवें, बारहवें, ग्यारहवें। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों श्री रामनाथ कोविंद भारत के चौदहवें राष्ट्रपति थे, इसलिए बी ऑप्शन राइट है। ध्यान रखिएगा भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और वर्तमान में दोस्तों द्रौपदी मुर्मू भारत की राष्ट्रपति हैं और द्रौपदी मुर्मू दोस्तों ये भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, भारत में नवपाषाण काल गुफा चित्रकारी कहाँ मिलती है? ऑप्शन है अजंता की गुफाएं, उदयगिरी, मेहरगढ़, भीमबेटका। आप लोग जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन भीमबेटका। भारत में नवपाषाण गुफा चित्रकारी मध्य प्रदेश की भीमबेटका से मिली है, डी ऑप्शन राइट है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। यह क्लास आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। pet एग्जाम के संपूर्ण क्लास की pdf और notes प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के बाद pet एग्जाम के संपूर्ण क्लास की pdf और notes बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा। तो अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। अब आपको नेक्स्ट क्लास मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।